सो गाइस, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं आईफोन के ghost touch की प्रॉब्लम के बारे में। अगर आपके पास आईफोन है और उसकी स्क्रीन जो है ऑटोमेटिक टच होती रहती है, आ, कभी कोई एप्लीकेशन अपने आप ही ओपन हो जाती है और अपने आप ही उसकी स्क्रीन जो है स्क्रॉल होने लगती है, स्लाइड होने लगती है। अगर आपकी जो स्क्रीन टच स्क्रीन है ऑटोमेटिक यहाँ पर टच हो रही है आपके आईफोन की, तो उसका सोल्यूशन आज की वीडियो में आपको बताऊंगा। इस वीडियो में एंड तक बने रहेगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पर मेरा मेरे पास जो है आईफोन 14 प्रो मैक्स है। तो यहाँ पर इसको प्रॉब्लम अगर आपको ghost touch की आ रही है तो इसको सॉल्व कैसे करना है। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल को फोर्स रिस्टार्ट करना होगा। उसको कैसे करना है, उसको करने के लिए सबसे पहले आपको अपना वॉल्यूम अप बटन और वॉल्यूम डाउन बटन और फिर ये प्रेस करना होगा। मैं आपको करके दिखाता हूँ। सबसे पहले जल्दी से आपको वॉल्यूम अप बटन दबाना है, फिर उसके बाद डाउन बटन दबाना है, फिर उसके बाद यहाँ पर अपना लॉक बटन प्रेस करके रखना है। यहाँ पर इसको प्रेस करके रखिएगा जब तक आपके सामने लोगो ना आ जाए आपके आईफोन का। जब आपके सामने आईफोन का लोगो आ जाए तो इसको छोड़ दीजिएगा आपके लॉक बटन को। तो यहाँ पर आने देते हैं, देख सकते हैं अब मैंने इसको छोड़ दिया है। अब मेरा जो मोबाइल है वो रिस्टार्ट हो जाएगा, फोर्स रिस्टार्ट हो जाएगा। अगर मेरी ghost touch की प्रॉब्लम थी वो यहाँ से सॉल्व हो जाएगी जैसे ही मेरा मोबाइल ऑन होगा। तो तो वेट करते हैं जब तक ये ऑन नहीं होता है गाइज। सो गाइज़, मेरा मोबाइल ऑन हो चुका है और जो मेरी ghost touch की प्रॉब्लम थी अगर आपको भी आ रही थी वो सॉल्व हो जाएगी ये करने से। अगर फिर भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आप जो है यहाँ पर आपको क्या करना होगा, आपको जाना होगा इसकी सेटिंग के अंदर। आप चले जाइएगा सेटिंग्स के अंदर। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको स्क्रॉल करना और यहाँ पर जनरल देखने को मिल रहा है, इस सेटिंग में आ जाना है। फिर स्क्रॉल करके नीचे आना है, यहाँ पर ट्रांसफ़र और रीसेट रीसेट आईफोन देखने को मिल रहा है, इस पर क्लिक करिएगा। नीचे आपको दो ऑप्शन देखने को मिलते हैं, reset erase all content and setting. Reset पर क्लिक करिएगा। Then सबसे ऊपर रीसेट ऑल सेटिंग्स देखने को मिल रहा है, इस पर क्लिक कर लीजिएगा। यहाँ पर क्लिक करने के बाद अपना पासकोड आपको डालना है और अपने आईफोन की जो है यहाँ पर सेटिंग को रीसेट कर लेना है। ये काम आपको कर लेना है। Then उसके बाद आपको क्या करना है, ये काम करने के बाद अगर आपकी प्रॉब्लम फिर भी सॉल्व नहीं होती है, सेटिंग में आ जाइएगा। सेटिंग में आने के बाद आपको जो है यहाँ पर जनरल में आना है। जनरल में आने के बाद यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा सॉफ्टवेयर अपडेट, इस पर क्लिक करिएगा और यहाँ से अपना सॉफ्टवेयर जो है उसको अप टू डेट रखिएगा। अगर आपने पुराना वर्जन यहाँ पर है आपके मोबाइल में तो उसको अपडेट करके न्यू वर्जन अपडेट कर लीजिएगा तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ये काम आपको ज़रूर से कर लेना है, अपने सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है। तो ये काम करने के बाद भी आपकी ghost touch की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। Then अगर फिर भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आप कई बार क्या काम करते हैं, आप जो है किसी भी लोकल चार्जर से अपने मोबाइल को चार्ज करने लगते हैं। तो जब आप चार्जिंग कर रहे होते हैं तो आपकी ghost touch की प्रॉब्लम आती है। जब आप किसी लोकल चार्जर से चार्ज करते हैं तो आपका मोबाइल ऑटोमेटिक यहाँ पर टच होने लगता है। तो ये काम आपको नहीं करना है, आपको जेन्युइन चार्जर से ही इसको चार्ज करना होगा, इस बात का आपको ध्यान रखें। और then उसके बाद आपको क्या करना है, आप जो है कई बार करते क्या हैं, कोई केस जो है आपका कवर जो होता है उसको यहाँ पर डाल देते हैं, इसको आपको रिमूव करना होगा। जो है कई बार ये टाइट होने की वजह से आपके जो है फ़ोन के अंदर प्रॉब्लम आ जाती है और स्क्रीन ऑटोमेटिक टच होने लगती है, तो इसको रिमूव कर दीजिएगा।
रिमूव करने के बाद जो है आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी और आपकी जो टच हो रही थी स्क्रीन वो टच होना बंद हो जाएगी। ये काम आपको ज़रूर से कर लेना है गाइज, तो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। यही कुछ सोल्यूशन थे। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, मैं आपके लिए कोई सोल्यूशन लेकर आऊँगा। सो गाइज बस आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all.